Hello everyone, welcome and welcome back to my channel shopping Babita Sajwan. आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक सिंपल सा हेयर स्टाइल शेयर करने वाली हूँ जो कि मैंने अभी क्रिएट किया हुआ है, जो कुछ इस तरीके से मैंने एक बन बनाया है और साइड से अपने बालों को ट्विस्ट करके पिन अप किया है। ये बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप अभी बिगनर हैं और आपको हेयर स्टाइल बनाने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है, अगर आप चाहते हैं कि आप अपने बालों को बार बार प्रेसिंग ना करें, तो सिंपल से कुछ कुछ बॉबी पिन और जूड़ा पिन से आप लोग ये हेयर स्टाइल क्रिएट कर सकते हैं। तो आइए चलिए बताती हूँ मैं आपको इसे किस तरीके से मैंने बनाया है। अगेन हेलो, आपको एक कॉम की हेल्प से अपने बालों को सुलझा लेना है पहले, और फिर आपको मिडल से डिवाइड कर देना है अपने बालों को, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, क्योंकि ये मिडल का ही you know middle से ही अगर आप दोनों साइड डिवाइड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर आप साइड से निकालते हैं तो शायद ये उतना अच्छा ना लगे। फिर आपको अपने बालों को सबको पीछे ले लेना है और सेम इसी तरीके से अपने सेकंड साइड से भी आपको थोड़े से बालों को आगे छोड़ के पीछे की तरफ अपने सारे बालों को ले लेना है और फिर एक रबड़ बैंड की हेल्प से इसको पोनी टेल बना लेना है। पोनी टेल को आप थोड़ा सा टाइटली बनाएं तो अच्छा रहेगा, वरना बन थोड़ा सा ढीला रहेगा तो वो उतना अच्छा लगता नहीं है। अपनी पोनी टेल आपने बना ली है। इसके बाद हमें बन टूल आता है जो कि आपको किसी भी इजीली से आपको किसी कॉस्मेटिक शॉप से मिल जाएगा। इसमें वो आप अपनी पोनी टेल के मिडल में बिल्कुल आप इसको लगा लीजिए इस तरीके से आप देख रहे हैं वीडियो में, और अपने जो ये बाल हैं इनको पूरा कवर कर दीजिए एक तरीके से इस टूल बन को, और अच्छे से कीजिएगा क्योंकि मैं सामने मिरर नहीं देख रही हूँ। और छोटा सा रबड़ बैंड लेके आपको इसको ऊपर से कवर कर लेना है। ये देखिए मैंने कर लिया है। अब आपको जो बाल आपके बचे हैं इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है और इन बालों को ट्विस्ट करना है। थोड़ा टाइटली ट्विस्ट कीजिएगा, या फिर आप एक से इससे एक चोटी बना के भी आप कर सकते हैं, बट आप एक बार ट्विस्ट करके कर लीजिए। ट्विस्ट आप इसको करेंगे और इसको सर्कल लेके आपको सिक्योर कर लेना है यहाँ पे एक बॉबी पिन से। मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ, बॉबी पिन से इसको सिक्योर कर लीजिए। अब जो आपकी सेकंड साइड रह गया है, सेकंड साइड को भी आपको ट्विस्ट करना है, टाइटली ट्विस्ट करना है और इसको भी आपको टर्न कर लेना है अपने जूड़े के सर्कल राउंड शेप में, मीन्स आप आगे से लेके आएंगे और इसको बैक साइड में ले जाके इसको भी एक बॉबी पिन से सिक्योर कर लीजिए। इसको भी आप सिक्योर कर लीजिए बॉबी पिन से सेकंड पार्ट को, और थोड़ा सा टाइटली ही ट्विस्ट करना। और अगर आपको लगता है ना कि एक दो और बॉबी पिन्स चाहिए इनको टाइटली करने के लिए, क्योंकि अगर आपके बाल हैवी हैं तो आप वो भी लगा सकते हैं। अब जो आपके साइड साइड के जो बाल रह गए हैं इनको थोड़ा सा कॉम कर लीजिए और इनको भी आप ट्विस्ट करना स्टार्ट कीजिए। आप इनको ट्विस्ट करेंगे, ये भी आप टाइटली ट्विस्ट करना, क्योंकि तभी एक रो सी दिखाई देगी जो आपके हेयर स्टाइल को थोड़ा अच्छा लुक देगी। आपको इसको टाइटली ट्विस्ट करना है और अगेन सेम आपको इसको भी अपने जूड़े के और सर्कल शेप में ले जाके, सर्कल ले जाके इसको भी बॉबी पिन से सिक्योर कर लेना है। इस तरह के हेयर स्टाइल बनाना काफ़ी इजी होता है। अगर हमें नहीं भी आता है कुछ करना और हमें साड़ी पे भी अच्छा लगता है, ड्रेसेस पे भी अच्छा लगता है, बहुत सिंपल है। और आजकल समर जिस तरीके से चल रहा है ना, तो ये बेस्ट है। साइड से हम क्या करेंगे, सेकंड साइड से भी सेम यही करेंगे, ट्विस्ट करेंगे अपने बालों को और इसे भी अपने बन के कॉर्नर से ले जाके गोल घुमा के इसे भी सिक्योर कर लेंगे। यहाँ पे मैंने नेक पीस भी ना पहना हुआ था, तो साइड से दिखा रही हूँ साइड से किस तरीके से लग रहा है। और मैंने <clears throat> थोड़ा सा इसको सिक्योर करने के लिए ना एक दो पिन्स और लगा ली थी, जैसे जूड़ा पिन भी आप यूज़ कर सकते हो, तो जूड़ा पिन आप लगा लो इसको, ताकि कहीं से मतलब ओपन ना हो, क्योंकि मैंने अभी तक सिर्फ एक एक बॉबी पिन लगाई है। तो बेस्ट रहेगा कि आप एक दो जूड़ा पिन से टाइटली इसको सिक्योर कर लें। अगर आप चाहते हैं तो इसमें जैसे कुछ फ्लावर्स वगैरह, अगर आपने साड़ी वगैरह डाली है तो मैचिंग से लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने अपनी मांग भर ली है और मेरे को लग रहा है थोड़ा सा एक और कमी लग रही थी, थोड़ा लूज़ लग रहा था, तो मैंने एक और यहाँ पे जूड़ा पिन लगा लिया है और ये हो गया फाइनल तैयार। साथ में मैंने डाल लिए हैं अपने मैचिंग के इयररिंग्स और ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। आप देख सकते हैं बनाने में मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा। आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं अपने घर पे।
तो ये था मेरा आज का वीडियो। प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है और आप चुपके से आके वीडियो देख के जा रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ऑल आइकन पे टिक कर दीजिए, बेल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली जो मेरी वीडियोस हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको आती रहे और आप टाइम टू टाइम मेरी वीडियोस को देख लें। और अगर आपने ऑलरेडी मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो प्लीज़ इसको शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स में बता दीजिए कि कुछ कुछ इस तरीके से आप हेयर स्टाइल क्रिएट कर सकते हैं। आने वाली वीडियोस में मैं शॉपिंग करने वाली हूँ, फ्लिपकार्ट मंत्रा अभी सेल्स बहुत जल्दी आने वाली है, तो हमारे फेस्टिवल्स भी आने वाले हैं। तो तब तक के लिए जय साई राम।